बाई और बेहनों, दीदी और उनके गिरों की बातें ये बताती है कि टी एमसी की बहुत बड़ी हार होने जा रही है बेहनों, दीदी और उनके गिरों की बातें ये बताती है कि बंगाल के लोगों से उनकी नफरात कितनी बढ़ती जा रही है अब दीदी के लोग, बंगाल के शिडुल कास, अनुसुची जाती के हमारे भाई बेहनों को गाली देने लगे हैं ऐसी समुदाई को, अनुसुची जाती के भाई बेहनों को दीदी के करीबी लोग कहने लगे हैं उनको बिखारी कहने लगे हैं, बिखारी मेरे प्यारे भाई बेहनों, बाबा साब आम बेड़ करकी आत्मा को दीदी के लोगों के ये कड़वे बोल सुनकार कितना कष्ट हुआ होगा अभी 14 अप्रिल को ही बाबा साब की जन्म जैन्ती है जन्म जैन्ती से पहले दीदी ने टीएमसी ने बाबा साब आम बेड़ करका इतना बड़ा अपमान किया है कोई सोच नहीं सकता सा कि बंगाल की धर्ति पर ये कहा जाएगा बंगाल की सीएम का कोई करीबी इस तरह की बद्दी बाते कर सकता है इसका अंदाजा न देश को था न बंगाल को ये कलपना से भी परहें कि कोई व्यक्ति ऐसी भासा बोल सकता है लेकिन दुर्भाग्य है दुखत है ये सच्चा ही है और साथियों दीजी तो खुद को रॉयल बंगाल ताइगर बोलती है न सीडिल कास के मेरे भाई और बहनों के खिलाब ऐसा गनित बयान बीना दीदी की मर्जी के कोई नहीं दे सकता आप मुझे परसाईए क्या दीदी की मर्जी के बीना टीएमसी का कोई भी नेता ऐसा बयान दे सकता है क्या दे सकता है क्या और देखिए इतना बड़ा गंबीर बयान आ गया हमारे दलीज समाज को अनुसी जाती के लोगों को बिखारी तक कह दिया लेकिन अभी तक दीदी ने कि उसका इंकार नहीं किया विरोध नहीं किया छमा नहीं मांगी इतना ही नहीं कि यह जितने लोग कभी ने कभी उनके साथ रहते हैं हिंदुस्तान की कोई भी दल जो कभी दीदी के पक्ष में खड़ा हो जाता है बेभी कॉंगरेस समय कोई पीमसी के दलीतों के अपमान करने वाले इस वाक्य के खिलाब एक शब्द नहीं बोले हैं दीदी दलीतों का अपमान करके अनुसुची जाति के लोगों का अपमान करके आपने अच्छा नहीं किया है आपने बहुत बड़ा पाप किया है मेरे भाईयों बहनों वो राजा राम महुन राए जिनोंने जाती प्रथा के खिलाब पुरे देश को जगजोरा इस कूरिती को मिठाने के लिए देश को दिशा दिखाई उनके बंगाल में दीदी ने दलीतों का ऐसा अपमान करवाया है वो स्री स्री होरिचन ठाकोर जिनोंने जाती प्रथा के खिलाब सामाजिक अंदोलन सुरू किया दलीतों की बराबरी के लिए आवाज उठाई उनके बंगाल में दीदी ने दलीतों का ऐसा अपमान करवाया है वो स्री राम कृष्णा प्रमवदेव जिनोंने कहा कि हर जीव में शीव है जो हर जीव में परमात्मा देखते थे उनके बंगाल में दीदी ने दलीतों का ऐसा अपमान करवाया है इश्वर्चंद्र विद्या सागर जी के बंगाल में रानी राश्मणी जी के बंगाल में मतिलाल सिल जी के बंगाल में आपने दलीतों का ऐसा अपमान करवाया है दीदी दलीतों का अपमान करके आपने सबसे बड़ी भूल कर दी है बंगाल के लोग ये बात हमेशा याद रखेंगे बंगाल का कोई बच्चा इस बात को भूलेगा नहीं दीदी ओ दीदी अरे दीदी आर हो दीदे ये क्या हो गया दीदी आपको क्या हो गया आपको करीबियों को झाल झाल